आज की वीडियो में हम आपको dolowin plus tablet के बारे में जानकारी देंगे। इस वीडियो में जानेंगे कि इस टैबलेट का इस्तेमाल किन किन बीमारियों को ठीक करने के लिए किया जाता है, इसको कब और कितनी मात्रा में इस्तेमाल करना है, इसके डोज के बारे में, इसकी मार्केट प्राइस कितनी है, इसके कंटेंट, साइड इफ़ेक्ट, इन सब के बारे में पूरी जानकारी देंगे। तो वीडियो को पूरी देखें ताकि आपको dolowin plus tablet के बारे में पूरी तरह से जानकारी मिल सके। तो dolowin plus tablet इसके मार्केट प्राइस की बात करें तो बयासी रुपये इसकी मार्केट प्राइस है और ये दस टैबलेट का एक स्ट्रिप आता है। इसकी मार्केट प्राइस समय के साथ साथ कम या ज़्यादा हो सकती है। और इसके कंपनी की बात करें तो इसको माइक्रो लैब लिमिटेड कंपनी के द्वारा बनाया जाता है। तो आइए जान लेते हैं इसके कंटेंट के बारे में। तो dolowin plus tablet में aceclofenac और paracetamol होता है। इसके प्रत्येक टैबलेट में aceclofenac ये सौ एम जी में होता है और paracetamol जो कि तीन सौ पच्चीस एम जी में होता है। तो आइए जान लेते हैं इस टैबलेट के यूजेज के बारे में। dolowin plus tablet का इस्तेमाल किन किन समस्याओं में किया जाता है। तो यह एक N S A I D group की दवा है। इसका इस्तेमाल दर्द, बुखार और सूजन को ठीक करने के लिए किया जाता है। यह एक एनाल्जेसिक, एंटीपायरेटिक और एंटी इन्फ्लामेटरी दवा है। तो शरीर में कहीं पे भी दर्द हो, चोट लग गया हो, मोच आ गई हो, इसके अलावा कमर दर्द, घुटनों का दर्द, मांसपेशियों का दर्द, हड्डियों में होने वाला दर्द या हड्डियों के जोड़ों में होने वाला दर्द, इसके अलावा कंधों में होने वाला दर्द, तो इन सब दर्द को ठीक करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा गले में होने वाला दर्द या दांतों में होने वाला दर्द या मसूड़ों में दर्द या सूजन हो तो उसको ठीक करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। पथरी में होने वाले दर्द को भी ये ठीक करता है। इसके अलावा अर्थराइटिस में जो दर्द होता है उसको भी ठीक करने के लिए इस टैबलेट का इस्तेमाल किया जाता है। दर्द के अलावा अगर बुखार है तो उसको भी ठीक करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो बहुत ही बेहतरीन ये दवा है जो कि दर्द, बुखार और सूजन को ठीक करता है। तो आइए जान लेते हैं इस टैबलेट के डोज के बारे में, इसको कितनी मात्रा में इस्तेमाल करना है। तो dolowin plus tablet का जो नॉर्मल डोज होता है, एक एडल्ट व्यक्ति इसको एक गोली सुबह और एक गोली शाम खाना खाने के बाद ले सकते हैं। इसको लेने से पहले अपने डॉक्टर से परामर्श ज़रूर लेना चाहिए, तभी इसका इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि डोज जो है एज और वेट के हिसाब से अलग अलग होता है और कितने दिन इस्तेमाल करना है ये कंडीशन के ऊपर निर्भर करता है। कुछ सावधानियों की बात करें तो जो लोग इसका इस्तेमाल कर रहे हैं उनको अल्कोहल का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। प्रेग्नेंट वोमेन्स और ब्रेस्ट फीडिंग मदर को भी इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। और जिन लोगों को लीवर या किडनी से संबंधित समस्या है उन्हें भी इस टैबलेट का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। और आइए जान लेते हैं dolowin plus tablet के साइड इफ़ेक्ट के बारे में, इस टैबलेट के क्या क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। तो इस टैबलेट के साइड इफ़ेक्ट जी मचलाना, उल्टी होना, पेट में दर्द हो सकता है, गैस बन सकता है, दस्त होना, भूख में कमी होना, सीने में जलन महसूस होना और कुछ एलर्जिक प्रॉब्लम हो सकते हैं। तो ये सब इस टैबलेट के साइड इफ़ेक्ट हैं जो कि किसी किसी को हो सकते हैं, सभी को नहीं होते हैं। तो ये थी हमारी आज की जानकारी।
dolowin plus tablet के बारे में। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें।